नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। पिछले दिनों चोर लुटेरों की पार्टियों ने एक बैठक की, महासम्मेलन हुआ घोटालेबाजों का, जिसमें यह तय किया गया कि आगे चुनाव सब मिलजुल कर लड़ेंगे, एक एक राज्यों में बड़ा गठबंधन दिखाई पड़ेगा ताकि भारतीय जनता पार्टी को चुनौती दी जाए। हालांकि ये चुनौती तो ऐसे ही कुछ दिनों के अंदर ही कमजोर पड़ती जा रही है, लेकिन एक और बैठक हुई और वो बैठक भारतीय जनता पार्टी की हुई, प्रधानमंत्री narendra modi की हुई अमित शाह के साथ। ऐसे बैठक तो प्लानिंग के लिए चल ही रही है, जैसे कि जेपी नड्डा भी मुलाकात कर रहे हैं प्रधानमंत्री narendra modi से, अरुण कुमार भी मुलाकात कर रहे हैं pm modi से, और अमित शाह के भी दो मुलाकातें हो चुकी हैं। एक बैठक सब लोगों के साथ हुई जिसमें पार्टी के संगठन को लेकर और आगे के चुनाव की प्लानिंग को लेकर चर्चा हुई, जिसमें कई मुद्दे, कुछ मंत्रियों की जिम्मेदारी बढ़ाने, संगठन प्रमुख और राज्य के प्रभारियों के अदला बदली और कई ऐसी जिम्मेदारियों पर चर्चा हुई, जिसमें जेपी नड्डा भी शामिल थे, अमित शाह भी शामिल थे, pm modi भी थे और साथ ही संघ के तरफ से जो संघ और भारतीय जनता पार्टी के बीच पुल का काम कर रहे हैं अरुण सिंह भी शामिल थे। लेकिन एक और बैठक हुई पीएम आवास में ही, उसमें प्रधानमंत्री narendra modi और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह शामिल थे। इसमें एक और प्लान पर चर्चा हुई और वो है एक ऑपरेशन चलाने वाला, यानी कि ऑपरेशन कन्विक्शन, क्योंकि इस पे लंबी चर्चा जो हुई है उसमें यह फैसला लिया गया कि आखिरकार कब तक इन चोर लुटेरे पार्टियों के प्रमुखों को, कुछ मुख्यमंत्रियों को, कुछ पूर्व मुख्यमंत्रियों को ऐसे ही केस चलते रहने की छूट दी जाएगी, कब तक इनके फाइल कोर्ट कचहरी के चक्कर में रहेंगे और कब इन्हें सजा मिलेगी। क्योंकि जिस तरीके से न्यायपालिका की व्यवस्था है और जो न्यायपालिका यानी कि हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट खास करके बेल पर लोगों को बाहर रहने की छूट दे देता है, उससे तो इन लोगों के सजा में लंबा समय लग जाएगा। इसलिए अब चर्चा कन्विक्शन पर होनी चाहिए, केवल गिरफ्तार करके बेल देने या फिर उनके खिलाफ भ्रष्टाचार का मुकदमा चलाने के ऊपर नहीं। यानी कन्विक्शन के लिए जरूरी है कि ईडी और CBI और ज्यादा एक्शन मोड में आ जाए और इसके लिए जो कन्विक्शन तय करना है उस पर भी चर्चा की गई कि अब सरकार अपनी जगह काम करेगी, पार्टी संगठन अपने तरीके से काम करेंगे, चुनाव अपने तरीके से होगा और चुनाव की तैयारी भी संगठन के लोग करते रहेंगे। लेकिन एक मामला जो लंबे समय से चल रहा है, जिसका संकेत विदेश से लौटने के बाद प्रधानमंत्री narendra modi ने भोपाल में दिया था कि कोई भी चोरी करके, भ्रष्टाचार करके बचना चाहे तो वो बच नहीं पाएगा। भ्रष्टाचार के खिलाफ एक सख्त रवैया अपनाने का संकेत उन्होंने दिया था। और जब ये भोपाल गए थे उससे पहले भी केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के साथ उनकी मुलाकात हुई थी और फिर एक मुलाकात आज फिर से हुई और उस मुलाकात में ऑपरेशन कन्विक्शन पर जो चर्चा हुई उसमें एक लंबी चौड़ी लिस्ट बनाई गई और उस लिस्ट को CBI ईडी के पास भेजा गया है कि अब जल्द से जल्द इनके ऊपर सुनवाई भी हो और सुनवाई और सबूत इकट्ठा करने में तेजी लाई जाए ताकि इनको सजा मिल सके। केवल बेल लेकर ये बाहर में राजनीति न करते रहें कि हमने तो जो किया है वो सिर्फ बदले की भावना से भारतीय जनता पार्टी की सरकार हमारे ऊपर लाद रही है। जो बार-बार विपक्ष ये बात कर रहा है वो अब सामने में होना चाहिए कि इन लोगों के ऊपर जो भ्रष्टाचार के आरोप हैं वो भ्रष्टाचार के आरोप यूं ही नहीं हैं, बल्कि इसके सारे पुख्ता सबूत हैं। ये जो लंबी चौड़ी लिस्ट है इसमें आठ मुख्यमंत्रियों का नाम है और छह पूर्व मुख्यमंत्रियों का नाम भी है। इसके अलावा कुछ और बड़े नेताओं का नाम भी है, जिसमें कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष भी हैं, कांग्रेस के वर्तमान अध्यक्ष भी हैं और कुछ कांग्रेस के पूर्व नेता हैं और कांग्रेस के वो पूर्व कैबिनेट मिनिस्टर हैं जिनके ऊपर लंबे समय से भ्रष्टाचार का केस चल रहा है। ये लिस्ट तो इतनी लंबी है जिस पर एक्शन शुरू होने वाला है, उसके बाद धड़ाधड़ गिरफ्तारियां भी होगी और सजा भी मिलेगी। अब बात करते हैं कि उस लिस्ट में जिन मुख्यमंत्रियों का नाम शामिल हुआ उस पर कैसे भ्रष्टाचार के आरोप हैं और ये इसी भ्रष्टाचार के आरोप से बचने के लिए केंद्र में सत्ता चाहते हैं ताकि सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट से भी राहत मिले, ताकि CBI और ईडी को भी अपने इशारों पर नचा सकें। तो इसमें जो नाम है उसको साउथ से लेकर चलते हैं, जो अभी विपक्षी पार्टियों के अलग-अलग राज्यों में सरकार है और उनके ऊपर आरोप लगे हैं, जिसमें केरल के मुख्यमंत्री वामपंथी नेता पिनरई विजयन का भी नाम है, क्योंकि पिनरई विजयन इस बीच लंबे समय से एक मामले में फंसे हैं, लेकिन स्मार्टली उससे बाहर निकलने की कोशिश कर रहे हैं। वो है गोल्ड स्मगलिंग का मामला, जिसमें ईडी ने कई कार्रवाई की है, मनी लॉन्ड्रिंग का केस भी दर्ज हुआ है और उसमें आईएएस अधिकारी भी पकड़े गए हैं। पिनरई विजयन के ऑफिस से जो संचालित हो रहा था उसमें कई ऐसे सबूत मिल रहे हैं जिसमें सीधे सीएम की भूमिका होगी, उनके कुछ मंत्रियों का नाम है। इसलिए पिनरई विजयन के खिलाफ जो मामले चल रहे हैं उस पर भी अब तेजी से एक्शन लेने की तैयारी की जा रही है। उसके बाद एक नाम है सिद्धारमैया का, जो अभी फिर से सीएम बने हैं कर्नाटक के। पहले भी वो सीएम रह चुके हैं और जब वो पहले कांग्रेस की तरफ से मुख्यमंत्री थे तो उस समय भी उनके खिलाफ भ्रष्टाचार के कई आरोप लगे थे। उसमें एक एसीबी के पास जो भारतीय जनता पार्टी ने आरोप लगाया था उसकी जांच अब CBI से कराई जा रही है और वो है बेंगलुरु विकास प्राधिकरण में लैंड के नोटिफिकेशन को लेकर, नोटिफाई करने को लेकर एक बड़ा आरोप लगा था। 300 करोड़ का यह घोटाला है और उस घोटाले में सुनवाई में तेजी आ रही है, क्योंकि सिद्धारमैया जिस तरीके से कर्नाटक में नए-नए प्रपंच कर रहे हैं उसका जवाब अब मिलना चाहिए। जिस तरीके से संघ के खिलाफ, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ जहर उगल रहे हैं, प्रतिबंध लगा रहे हैं और जो सिलेबस है उससे हेडगेवार का नाम भी वापस ले रहे हैं, एंटी कन्वर्जन बिल को कमजोर कर रहे हैं, तो उनके खिलाफ भी कोई एक्शन होना चाहिए और इसकी भी चर्चा हुई। उस लिस्ट में अगला नाम है केसीआर का। केसीआर इन दिनों ऐसे तीसरे मोर्चे की तैयारी कर रहे हैं, क्योंकि कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों से उनको विधानसभा के चुनाव में भी चुनौती है और लोकसभा चुनाव में भी चुनौती है। लेकिन उनके खिलाफ एक बड़ा मामला भी CBI के पास पहुंचा है और यह मामला है कालेश्वरम सिंचाई परियोजना का। एक लाख करोड़ रुपए का यह परियोजना है जिसमें वाईएस शर्मिला ने, जो कि आंध्र प्रदेश के सीएम जगन मोहन रेड्डी के बहन हैं, और उन्होंने CBI को सारे सबूत दिए थे कि कैसे वाईएसआर जब थे वहां के सीएम तो उन्होंने इस परियोजना की जब शुरुआत की थी तो ये चालीस हजार करोड़ का था, धीरे धीरे बढ़ के एक लाख करोड़ का हुआ, केंद्र से पैसा आया। लेकिन इस पूरे ये परियोजना में केसीआर के सहयोगियों और केसीआर ने मिलकर खाया है। उनकी बेटी के कविता की बड़ी भूमिका है और जो शराब घोटाले में भी फंसी हुई है, यानी केसीआर का भी नाम इसमें जुड़ा हुआ है। उसके बाद जो सबसे बड़ा नाम है वो है हेमंत सोरेन का। वो हेमंत सोरेन जो कि पिछले कई महीनों से उनके ऊपर तलवार लटकी हुई है कि कभी भी उनकी विधानसभा की सदस्यता खत्म हो सकती है, क्योंकि उन्होंने जो स्टोन माइनिंग को लेकर अपनी ही कंपनी को ठेका दे दिया था उस पर चुनाव आयोग भी एक्शन लेने की तैयारी में है। और इसके साथ ही जो सबूत मिले कि सारे ठेके जो स्टोन माइनिंग, माइनिंग के मिल रहे थे उसमें हेमंत सोरेन की बड़ी भूमिका थी और जो उनकी पार्टी के कोषाध्यक्ष थे उन्होंने भी बताया था कि कैसे पूरे प्रदेश में स्टोन माइनिंग को हेमंत सोरेन तय करते थे कि किसको मिलेगा और किस कंपनी को मिलेगा। यह बड़ा घोटाला है हजारों करोड़ का, जिसमें अब हेमंत सोरेन के ऊपर कार्रवाई तेज होगी। इसके बाद एक और मुख्यमंत्री हैं जो अपने आप को अभी तक भ्रष्टाचार से अलग बता रहे थे, अपने आप को सुशासन बाबू कहलाते हैं, और वो है नीतीश कुमार। नीतीश कुमार के ऊपर अभी तक कोई बड़ा आरोप नहीं लगा था, लेकिन इस बीच एक खतरनाक आरोप लगा है 1600 करोड़ के एम्बुलेंस घोटाले का। यानी कि एम्बुलेंस सर्विस प्रोवाइड करने के लिए जिस कंपनी को जदयू की सरकार ने ठेका दिया है वो है जहानाबाद के सांसद के परिवार वाले, उनके बेटे, उनकी बहू, सब मिलकर वो जो कंपनी बनाई है उस कंपनी में इन लोगों की भूमिका है और इसलिए इनके ऊपर भी जो केस चला है अब हाई कोर्ट के अंदर है और हाई कोर्ट के माध्यम से अब CBI जांच होगी। नीतीश कुमार के खिलाफ भी एक्शन लेने की तैयारी चल रही है। यही नहीं बल्कि अब जो सीएम हैं एक Chhattisgarh के, जिन्हें एटीएम कहा जा रहा है, Sonia Gandhi का बड़े-बड़े आरोप लग रहे हैं, Bhupesh Baghel, इन, इन दिनों वो ज्यादा एक्टिव हैं, चुनाव होने वाला है, इसलिए इस बीच कांग्रेस के अंदर के अंतरकलह को दूर करने के लिए टीएस सिंहदेव को उन्होंने डिप्टी सीएम बना दिया है। लेकिन फिर भी अंतरकलह तो बाद में दूर होगी। CBI और ईडी जिस तरीके से कोयल ट्रांसपोर्टेशन घोटाले में एक के बाद एक गिरफ्तारी कर रही है, दूसरे स्तर पर शराब घोटाला जो हुआ वहां करोड़ों का हुआ है, उसमें कांग्रेस के नेता फंसे हुए हैं, जिसमें Bhupesh Baghel की बड़ी भूमिका मानी जा रही है और चुनाव से पहले Bhupesh Baghel के ऊपर एक्शन लिया जाएगा। इसमें भी CBI और ईडी के पास काफी सबूत हैं, लेकिन फिर भी अभी तक उस तरह का एक्शन नहीं लिया जा रहा है जिस तरह से उनके खिलाफ लिया जाना चाहिए, क्योंकि अभी ऐसा लग रहा है कि Bhupesh Baghel के खिलाफ जब तक पुख्ता सबूत न मिल जाए ताकि उसे गिरफ्तार किया जाए तो वो मनीष सिसोदिया की तरह जेल के अंदर ही रहे, बेल के लिए तड़पता रहे। ये सारे के सारे सीएम हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई की तैयारी चल रही है। और उसके अलावा जो कुछ पूर्व सीएम हैं जिनके ऊपर भ्रष्टाचार के आरोपों की लिस्ट लंबी है, चाहे शरद पवार हों जिनकी 1500 करोड़ से ज्यादा की संपत्ति अटैच की जा चुकी है और वो सिंचाई घोटाले से, ले से लेकर वहां पर कोऑपरेटिव बैंक घोटाले में फंसे हुए हैं, उनका पूरा परिवार, शरद पवार, अजीत पवार, सुप्रिया सुले, उनकी पत्नी प्रतिभा पवार, ये सारे के सारे उस मामले में फंसे हैं, जिसमें सबसे पहले शुरुआत शरद पवार और अजीत पवार से होगी, क्योंकि इन दोनों की बड़ी भूमिका शुगर मिल घोटाले, कोऑपरेटिव घोटाले, सिंचाई घोटाले में रही है और इसलिए इनकी फाइल को भी आगे बढ़ाने का आदेश दे दिया गया है। साथ ही एक और पूर्व मुख्यमंत्री हैं उसी स्टेट के उद्धव ठाकरे, जो आजकल ज्यादा ही कूद फांद मचा रहे हैं और उनके खिलाफ एक के बाद एक कई घोटालों के, भ्रष्टाचार के सबूत अब सामने आने लगे हैं। क्योंकि एक तो कोविड अस्पतालों के घोटाले पर अभी ईडी ने छापेमारी की थी, जिसमें आदित्य ठाकरे का भी नाम आया था कि उनके नजदीकी व्यक्ति ने किस तरीके से मनी लॉन्ड्रिंग किया, इस घोटाले में एक बड़ी भूमिका निभाई। और उद्धव ठाकरे के 200 करोड़ से ज्यादा जो एक संपत्ति अवैध तरीके से इकट्ठा करना, 1200 करोड़ रुपए का एक प्लॉट लेना जिसमें पूरे टाउनशिप डेवलप करना था, ये सारे के सारे मामले उद्धव ठाकरे के खिलाफ भी हैं और उनके खिलाफ भी कार्रवाई होने जा रही है। इसी के तरह एक और मुख्यमंत्री भी हैं जिसका नाम है ममता बनर्जी, जो आजकल ज्यादा ही कूद रही हैं कि यहां तो किसी और की एंट्री ही नहीं हो सकती। हालांकि विपक्ष में भी वो कांग्रेस और कम्युनिस्ट पार्टी दोनों के खिलाफ हंगामा करती हैं, लेकिन ज्यादातर उनको परेशानी भारतीय जनता पार्टी से है, क्योंकि पिछले विधानसभा चुनाव में भी कांग्रेस और कम्युनिस्ट खत्म हो चुकी थी, लोकसभा चुनाव में भी दोनों की कोई बड़ी भूमिका नहीं होने वाली है और भारतीय जनता पार्टी से वन टू वन फाइट है। लेकिन इस बीच उनके खिलाफ शिक्षक भर्ती घोटाला, यहां तक कि म्युनिसिपल कॉरपोरेशन में नियुक्ति के लिए घोटाला, गो तस्करी घोटाला, कोयला घोटाला जिसमें उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी भी फंसे हुए हैं, ऐसे कितने घोटाले हैं जिसकी ईडी और CBI से जांच चल रही है, जिसमें सबके फाइल को आगे बढ़ाने का आदेश दे दिया गया है। इसी तरह से एक और डिप्टी सीएम और पूर्व सीएम भी हैं। डिप्टी सीएम के तौर पर तेजस्वी यादव हैं और पूर्व सीएम में अखिलेश यादव का भी नाम है, जिनके खिलाफ सत्तावन हजार करोड़ के घोटालों की जो जांच है वो चल रहा है, लैपटॉप घोटाला से लेकर दरोगा भर्ती घोटाला तक में। और इसके लिए योगी आदित्यनाथ को भी ये कहा गया है कि अब अखिलेश यादव को टॉलरेट नहीं किया जा सकता। बहुत समय से ये आय से अधिक संपत्ति के मामले में, लैपटॉप घोटाले में, दरोगा भर्ती घोटाले में, ऐसे कई घोटाले हैं जिसकी जांच तो हो रही है, लेकिन अब तक इनके खिलाफ जो कार्रवाई नहीं हुई है वो कार्रवाई होनी चाहिए। यही नहीं, ये जो पूर्व मुख्यमंत्रियों की लिस्ट है उसमें कश्मीर के तीन पूर्व मुख्यमंत्री भी हैं और वो हैं फारूक अब्दुल्ला, उमर अब्दुल्ला और महबूबा मुफ्ती। ये तीनों के तीनों रोशनी लैंड घोटाले में भी शामिल हैं और दूसरी तरफ क्रिकेट एसोसिएशन का घोटाला जो हुआ था उसमें उमर और फारूक दोनों शामिल हैं। इन लोगों के खिलाफ भी कार्रवाई होने वाली है, क्योंकि इनके जो अवैध संपत्ति है उसको तो अटैच करना शुरू भी कर दिया गया है। इन सारे पूर्व मुख्यमंत्रियों मुख्यमंत्रियों के अलावा भी कांग्रेस के कुछ बड़े नेता हैं जिनके खिलाफ कार्रवाई होगी, और वो है Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, mallikarjun kharge, चिदम्बरम और DK Shivakumar, जो अभी डिप्टी सीएम है कर्नाटक के। इन सारे लोगों की लिस्ट भी तैयार है। Sonia Gandhi, Rahul Gandhi, DK Shivakumar और मल्लिकार्जुन खड़गे, ये चारों के चारों तो नेशनल हेराल्ड मामले में ही फंसे हुए हैं। DK Shivakumar पर तो कई और आरोप है। 1200 करोड़ की संपत्ति उन्होंने इस बार जो दिखाई थी, उसमें बेंगलुरु का एक मॉल है जिस पर पिछली बार जब वो मंत्री थे तो अवैध तरीके से जमीन खरीदी गई थी, वो भी मामला अभी चल रहा है। लेकिन राहुल, सोनिया और खड़गे, ये जो यंग इंडियन प्राइवेट लिमिटेड से नेशनल हेराल्ड को खरीदा 5000 करोड़ के घोटाले में, जो बेल पर चल रहे हैं, इनके खिलाफ भी कार्रवाई होगी। यानी कि ये बड़ी जो लिस्ट तैयार की गई है उसमें 25 से ज्यादा नेताओं का नाम है, लेकिन यहां पर जो चर्चा हो रही है 18-19 ऐसे बड़े नेताओं की जिसमें अब जल्दी ही कार्रवाई होगी ऑपरेशन कन्विक्शन के तहत। और यही प्लान pm modi और अमित शाह की इस बैठक में रही है, जिसके बाद अब विपक्ष को ऐसा लगने लगा है कि कभी भी धड़ाधड़ गिरफ्तारियों का दौर शुरू होगा। 8 मुख्यमंत्री, 5 पूर्व मुख्यमंत्री, इन सारे लोगों को जब एक एक करके जेल में डाला जाएगा तो पता चलेगा कि चोर लुटेरों को जो विपक्षी एकता बना रहे हैं उसका परिणाम क्या होने वाला है। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।